किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, स्ट्रगल के समय आदमी अकेला होता है लेकिन सफलता में पूरी दुनिया साथ होती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों 23 मई 2022 का करंट अफेयर है, तो वीडियो को जरा सा भी पोज मत कीजिएगा क्योंकि सारे क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट है। यही क्वेश्चन डायरेक्ट आपको एग्जाम हॉल में देखने को मिलेंगे, तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिए। अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा करंट अफेयर का पहला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ के जैव विविधता पर कितने पुस्तकों का विमोचन किया? पाँच, छः, सात या फिर आठ? करेक्ट हमारा आंसर आ जाता है दोस्तों छह पुस्तकों का विमोचन किया। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल अपने निवास कार्यालय में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के अवसर पर आयोजित परिचर्चा एवं पुरस्कार वितरित कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ की छह विविधताओं पर विभिन्न लेखकों की छह पुस्तकों का विमोचन किया। इसका अगला भाग देखिए दोस्तों, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कार्यक्रम में लेखक और डॉक्टर शिवाजी वचन की पुस्तक Chhattisgarh state biodiversity strategy and action plan 2022-30 छत्तीस सॉरी भारतीय वन सेवा के अधिकारी श्रीकृष्ण रामकृष्ण की गुरुघासी टाइगर रिजर्व के गुफा शैल चित्रों में केंद्रित पुस्तक शैल award of past Shri Gaurav Nihane, Shri Gyanendra Gyanendra Pandey Vasundhara प्राकृतिक संरक्षण समिति की पुस्तक छत्तीसगढ़ में इको पर्यटन संभावित एवं चुनौती श्री शैलेंद्र उके और भारतीय वन सेवा से श्रीविसाय की पुस्तक Alaph guide to forest process of Chhattisgarh doctor Vivek Kumar Sindhal तथा डॉक्टर हेमकांत चंद्रवंशी अंकित सेवा प्रस्थान की पुस्तक बायोडायवर्सिटी इन छत्तीसगढ़ स्टाइल तथा इंसेक्ट बायोडायवर्सिटी ऑफ छत्तीसगढ़ का विमोचन किया है। सेकंड क्वेश्चन पे ध्यान देंगे, छत्तीसगढ़ से किसने मैरीन फॉसिल्स और केव पेंटिंग पर केंद्रित लघु वित्तीय चित्रों का लोकार्पण किया है? मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, राज्यपाल अनुसुईया उइके, टी एस सिंहदेव या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर आएगा। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझिए, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने 22 मई 2022 को अपने निवास कार्यालय में अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के अवसर पर परिचर्चा एवं पुरस्कार वितरण कार्यक्रम को संबोधित किया है।
सेकेंड पॉइंट है, जैव विविधता संरक्षण हेतु विभिन्न श्रेणियों में पुस्तक पुरस्कार घोषित किए हैं। उन्होंने महेंद्रगढ़ वन मंडल द्वारा तैयार किए जा रहे पेरिन फॉलिस पार्क पर आधारित फिल्म छत्तीसगढ़ में जीवन चिन्ह मानव अस्तित्व के परे तथा राज्य के एक क्षेत्र में पाए जाने वाले शैल चित्रों का केव पेंटिंग पर आधारित फिल्म प्रथम अभियाक्त का लोकार्पण भी किया है। अगला प्रश्न पे ध्यान देंगे दोस्तों। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने बलौदा के महिला महाविद्यालय का नामकरण किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? भक्त माता कर्मा के नाम पर, गुरु घासीदास के नाम पर, अर्जुना के नाम पर या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसमें हमारा वन नंबर आ जाएगा दोस्तों, भक्त माता कर्मा के नाम पर। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझ लीजिए, बालोद के बालोद में जिला स्तरीय कर्मा महोत्सव एवं भूमि पूजन समारोह में शामिल हुए और घोषित भी कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीटर एल्बर्स को हाल ही में किस एयरलाइन कंपनी का मुख्य अधिकारी नियुक्त किया गया है? इंडिगो का, एयर इंडिया का, एयर एशिया का या फिर इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट हमारा सही उत्तर आ जाता है दोस्तों इंडिगो। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर आएगा। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझ लीजिए, पीटर एल्बर्ट्स को हाल ही में airline company Inter Global Aviation Limited IndiGo के निवेश मंडल के मुख्य अधिकारी नियुक्त किया गया है। वह 1 अक्टूबर 2022 को या उससे पहले इंडिगो में शामिल होंगे। वह रेनॉल्ड दत्ता की जगह भी लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में हाल ही में अमेजन पे और किस बैंक ने यूपीआई भुगतान के लिए समझौता किया है? RBL bank, Canara bank, Yes bank या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट हमारा आंसर आता है दोस्तों आरबीएल बैंक ने समझौता किया है। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं, आरबीएल बैंक और अमेजॉन डॉट पे में हाल ही में यूपीआई भुगतान के लिए समझौता किया है, जिनके तहत पीटर टू पीटर और पीटर टू मैचेन लेन देन शामिल होंगे। अगला प्रश्न देखिए, छत्तीसगढ़ जैव विविधता पुरस्कार 2022 के तहत श्रेष्ठ संस्थान श्रेणी में श्रेष्ठ जैव विविधता प्रबंधन समिति सहबाड़ा सहवाड़ा कांकेर और प्रबंधन समिति चीरचा दुर्ग को कितने रुपए भुगतान दिया गया है? बीस हजार रुपये, पच्चीस हजार रुपये, पचास हजार रुपये या फिर एक लाख रुपए। करेक्ट हमारा आंसर आ जाता है दोस्तों पचास हजार रुपये। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर आएगा। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझिए, पुरस्कार राष्ट्रीय एवं प्रशस्त पात्र पत्र प्रदान कर सम्मानित किया गया है। इसी प्रकार जैव संसाधनों का पोषणीय उपयोग व्यक्तिगत श्रेणियों में भी श्री किशोर कुमार राजपूत तथा फालतू प्रजातियों का संरक्षण व्यक्तियों श्रेणी में डॉक्टर पदम जैन को पच्चीस हजार रुपये राशि प्रदान प्रशस्त प्रपत्र प्रदान करने का सम्मान किया है। अगला पॉइंट देखिए, वन्य प्राणियों का संरक्षण व्यक्तित्व श्रेणी में भी राजेंद्र प्रसाद मिश्रा और सूची नीति तिवारी को प्रशस्ति पत्र एवं पच्चीस हजार की पुरस्कार राशि देकर सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान देंगे। नेशनल जियोग्राफी सोसाइटी ने हाल ही में किस महालय हिमालय पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है? माउंट एवरेस्ट, दहलका पहाड़, गोंडवाना या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट हमारा आंसर आ जाता है दोस्तों Mount Everest, option number one इसका करेक्ट आंसर आएगा। नेशनल जियोग्राफी सोसाइटी ने हाल ही में विभिन्न मौसम संबंधी घटनाओं को संचालित रूप से मापने के लिए माउंट एवरेस्ट हिमालय पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है। यह मौसम स्टेशन पिछले सप्ताह शिखर बिंदु से कुछ मीटर नीचे स्थापित किया गया था, क्योंकि शिखर पर बर्फ और हिम उपकरणों को ठीक से उपयुक्त नहीं किया है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, छत्तीसगढ़ से किन्हें उद्योग रत्न अवार्ड दिया गया है? डॉक्टर प्रेम सागर मिश्रा को, डॉक्टर नेताम को, महिमा सोनी को या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट हमारा आंसर आ जाता है दोस्तों डॉक्टर प्रेम सागर मिश्रा को, ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर आएगा। एस ई सी एल के C M D doctor Prem Sagar Mishra को कोयला उद्योग में उनके नेतृत्व शक्ति के लिए institute of economic industry New Delhi में प्रतिष्ठित उद्योग रत्न अवार्ड दिया गया है। नई दिल्ली में आयोजित पुरस्कार समारोह में असम के राज्यपाल प्रोफेसर जगदीश मुखी ने उन्हें अवार्ड दिया है। भूमिगत खदानों में डॉक्टर मिश्रा की विशेषता को सभी मानते हैं। वह ईस्ट कोलफील्ड लिमिटेड के सीएमडी भी रह चुके हैं। अगला प्रश्न पे ध्यान देंगे, छत्तीसगढ़ से किसने मिस इंडिया टैलेंटेड का खिताब अपने नाम किया है? महिमा चौधरी, महिमा कश्यप, महिमा सोनी या फिर इनमें से कोई नहीं। पुराना क्वेश्चन है दोस्तों, इसका राइट आंसर था महिमा सोनी ने अपना नाम किया है। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझिए, आगरा में आयोजित इस भव्य कार्यक्रम में पंद्रह हजार से अधिक लोगों ने भाग लिया था। महिमा सोनी कोंडागांव जिले के बड़े राजपूत ब्लॉक में विश्रामपुरी की रहने वाली है। वह इंटरनेशनल बिजनेस आइकॉन अवार्ड 2022 में भी भाग ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के हर जिले में कम से कम कितने तालाब बनाए जाएंगे? साठ, सत्तर, पचहत्तर या फिर अस्सी। राइट आंसर इसमें हमारा आएगा दोस्तों पचहत्तर। छत्तीसगढ़ में सतही व भूमि का जल की उपलब्धता को बढ़ाने के लिए रिमोट सेंसिंग और भू स्थानीय जैसे नई तकनीकों के उपयोग से हर जिले में कम से कम पचहत्तर जिले बनाए जाएंगे। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा के मिशन।
अमृत समारोह के तहत यह तालाब बनाए जाएंगे। कल का हमारा प्रश्न था दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में नाटो साइबर रक्षा समूह में शामिल होने वाला पहला एशियान देश बन गया है? भारत, उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हमारा इसमें क्या था दोस्तों? दक्षिण कोरिया। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर आएगा। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं। अब NATO C C D C D E में कुल अधिकारियों सदस्यों के रूप में बत्तीस देश शामिल हैं, जिसमें सत्ताईस नाटो सदस्य देश और पांच गैर नाटो राज्य भी शामिल हैं। कल का हमारा सेकंड क्वेश्चन था, ब्रिटिश उद्योग परिसंघ और किस ने हाल ही में यूके भारत व्यापार आयोग की स्थापना के लिए एक समझौता किया है? योजना आयोग, भारतीय उद्योग परिषद, नीति आयोग या फिर वित्त मंत्री। राइट आंसर इसमें हमारा क्या था दोस्तों? भारतीय उद्योग परिसंघ। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर आएगा। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं। इस मिशन का उद्देश्य है यूनाइटेड किंगडम, यूके और भारत के उद्योगों के बीच सहयोग बढ़ाना है। आज का हमारा प्रश्न है दोस्तों, किस राज्य में तैयार हर्बल गुलाब पहली बार यूरोप के बाजार में भी बिकेगा? उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश। अगर आप कल का करंट अफेयर देखे हैं दोस्तों तो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। सेकंड क्वेश्चन देख लीजिए आज का, किसी योजना के तहत छत्तीसगढ़ के किसानों को पहली किस्त के रूप में सत्रह सौ बीस दशमलव ग्यारह करोड़ रुपये मिले हैं? गोधन न्याय योजना, राजीव गांधी किसान न्याय योजना, महिला बाल विकास योजना या फिर इनमें से कोई नहीं। ये भी पुराना क्वेश्चन है दोस्तों, इसका भी आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो लाइक, शेयर और मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। Thank you.